हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं जो अगला टी ट्वेंटी का मैच खेला जाएगा C A N versus B A H के बीच में। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों कौन से प्लेयर आप आज आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर आपको इस मैच के अंदर कंप्लीट चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे दोस्तों, और किसे आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए इस मैच के अंदर ले सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको शेयर करने वाला हूं। तो यकीन मानो दोस्तों ये जो वीडियो है ना आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। एक बार इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करना। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों हमें सपोर्ट जरूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है ना कि आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे आपको एक एरो का बटन मिल जाएगा, जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे ना आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ना ज्वाइन करना जरूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम यहीं पर मिलेगा। जी हाँ, अभी हम लोग दोस्तों यहाँ पे डिस्कस करते हुए टीम बनाएंगे ही, लेकिन हो सकता है इस टीम से दोस्तों लाइनअप के बाद एक दो खिलाड़ी मिसिंग रहे दोस्तों, एक दो खिलाड़ी लाइनअप में ना रहे, या फिर उसके बदले में किस खिलाड़ी को आप ले सकते हैं। ये सारे चीज़ें दोस्तों आपको विनिंग कराने में बहुत हेल्प करता है। हमारी टेलीग्राम चैनल जो है दोस्तों आपकी हेल्प करने के लिए ही है, तो एक बार जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे लिंक मैंने आपको शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पे लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब स्टैट्स की ओर आगे बढ़ेंगे दोस्तों। ये जो मैच है नौ तीस में ये मैच आपको देखने को मिलेगा। A L M cricket ground Oman में ये मुकाबला होने वाला है और यहाँ का पिच कंडीशन लगभग आपको पता ही होगा दोस्तों, बल्लेबाजों के लिए काफ़ी बढ़िया पिच है दोस्तों, काफ़ी अच्छा स्कोर देखने को आपको मिल जाएगा इस ग्राउंड पे। अभी तक जिस प्रकार मैचेस हुए हैं दोस्तों दो सौ के आसपास यहाँ पे स्कोर देखने को आपको मिला होगा, ठीक है। बहुत बढ़िया स्कोर यहाँ पे, बहुत बढ़िया ग्राउंड है दोस्तों बल्लेबाजों के लिए, और यही माइंडसेट से ना हम लोग टीम क्रिएट करेंगे। ग्राउंड रिपोर्ट यही कहता है कि बल्लेबाजों को सपोर्ट देखने को मिलता है। चलिए सबसे पहले कनाडा की टीम के बारे में बात करते हैं दोस्तों। BAH के खिलाफ जो मैच हुआ था 195 का टारगेट यहाँ पे दिया था, जो कि CAN यानी कनाडा की टीम 199 तक यहाँ पे चेज कर लिए थे। देख सकते हो दोस्तों बहुत बढ़िया तरीके से पहला मुकाबला विन करा है, सेकंड मैच भी विन करा है दोस्तों, और लास्ट मैच भी जीतते हुए आ रहे हैं कनाडा की टीम। यानी तीन मैचेस खेला है, तीन के तीनों मैचेस कनाडा की टीम जीतते हुए आ रहे हैं। लेकिन वहीं अगर आप बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे बहरीन की टीम के बारे में दोस्तों, BAH के टीम के बारे में, पहला मुकाबला इन्होंने लॉस करा है, सेकंड मैच यहाँ पे विन करा है दोस्तों, और लास्ट मैच की बात करेंगे तो यहाँ पे भी जीतते हुए आ रहे हैं। भले ही दोस्तों एक मैच यहाँ पे जीता है जो कि हेड टू हेड हुआ था, मतलब B A N, B A H और CAN के खिलाफ जो एक मैच हेड टू हेड हुआ, इन दोनों के बीच ही हुआ था, ठीक है।
इसमें से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों कनाडा की टीम भी विन कर रहा है। जी हाँ, मतलब ये चीज़ आप कह सकते हैं कि कनाडा की टीम मजबूत है, इनके प्लेयर्स अच्छे परफॉर्म कर सकते हैं और इनके विनिंग करने के दोस्तों साठ परसेंट, साठ से यहाँ पे सत्तर परसेंट आप कह सकते हैं कि जीतने के चांसेस मैच के अंदर, ठीक है। बाकी बराबरी का ये मुकाबला देखने को मिलने वाला है, स्टैट्स कहते हैं। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर की ओर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे दोस्तों एरन जॉनसन जो कि टीम के आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। दोस्तों पहले मैच के अंदर 51 रन, फिर यहाँ पे 84 रन, फिर यहाँ पे 109 रन। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बहुत बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं, तीन मैच के अंदर 244 रन स्कोर कर चुका है। तो इनको अपने टीम के अंदर आपको ट्राई करना है दोस्तों, जो टीम के आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे। वहीं अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट प्लेयर के बारे में मिथवी सॉपर जो कि टीम के आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, एक ही मैच खेला है, ट्वेंटी रन स्कोर करा है एक मैच के अंदर, जो कि देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ओपन करने के लिए आए थे। बाकी प्रगत सिंह ये फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर 26 रन बनाए, दो बार का गेंदबाजी किया, कोई विकेट नहीं मिला, फिर 27 रन प्लस दो विकेट निकाले हैं। फर्स्ट राउंड पे बैटिंग के साथ साथ दोस्तों आपको गेंदबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे। तो इनको अपने टीम के अंदर ट्राई करना होगा। दो मैच के अंदर दोस्तों यहाँ पे तिरपन रन बना के दो विकेट निकाल चुके हैं, तो ये भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा। श्रीमंता जो कि पहले मैच के अंदर छह रन, फिर यहाँ पे दोस्तों थर्टी फोर रन, फिर यहाँ पे पचास रन स्कोर करा है। तीन मैच के अंदर टोटल नब्बे रन अभी तक बना चुका है। बाकी यहाँ पे रविंद्र पाल सिंह का रिकॉर्ड जो कि तीन मैच के अंदर दोस्तों यहाँ पे तिरसठ रन बना के दो विकेट निकाला, पहले मैच के अंदर चौबीस रन, फिर यहाँ पे दोस्तों सोलह रन प्लस दो विकेट, फिर यहाँ पे तेईस रन स्कोर करा है। बैटिंग भी करेंगे दोस्तों, बॉलिंग भी करते हैं, बॉलिंग रेयर करेंगे लेकिन बल्लेबाजी बहुत बढ़िया है। टीम के टॉप ऑर्डर पर खेलेंगे तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं। हर्ष ठाकर जो कि तीन मैच के अंदर तैंतीस रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। अरमान कपूर को ड्रॉप करेंगे, चार नंबर पर खेलते हुए नौ रन बनाया हुआ है। श्रेयस का रिकॉर्ड जो कि पांच नंबर पर खेलते हुए नौ रन बनाया, इन दोनों को आप ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी शाद बिन जफर जो कि दोस्तों पहले मैच के अंदर उनतीस रन प्लस एक विकेट, फिर यहाँ पे एक रन प्लस एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर भी एक विकेट निकाला है। टोटल तीन मैच के अंदर तीस रन बना के तीन विकेट निकाल चुके हैं। सलमान नजर जो कि दो ओवर का बॉलिंग किया था, फ्लॉप रहा था। बाकी कलीम साना जो कि पहले मैच के अंदर एक विकेट, दूसरे मैच के अंदर भी एक विकेट निकाला हुआ है। दो मैच के अंदर टोटल देखोगे लेफ्ट आर्म फास्टर गेंदबाज है, चार विकेट निकाल चुके हैं। अमर खलीद तीन मैच के अंदर पांच विकेट निकाला, राइट आर्म फास्टर गेंदबाज है दोस्तों। बाकी डेलन का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर दो विकेट, दूसरे मैच के अंदर एक विकेट। निखिल दत्ता पहले मैच के अंदर फ्लॉप, दूसरे मैच के अंदर ही फ्लॉप रहा है। अब देखो स्टार्टिंग और पर दोस्तों यहाँ पे अमर खलीद और यहाँ पे दोस्तों सात बिन सात बिन जफर, ये जो दो प्लेयर है आपको स्टार्टिंग और पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे इस मैच के अंदर भी। बाकी अमर खलीद और यहाँ पे डेलन, ये दो के दो प्लेयर आपको डेथ पर भी बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। अब बेंचेस में दोस्तों यहाँ पे नवनीत, यहाँ पे नौकलश किटन, यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे तो अखिल कुमार, श्रेयस, कलीम शाना और यहाँ पे दोस्तों सलमान नजर, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो कि सी एन के टीम की तरफ से आज बेंचेस में आपको नजर आएंगे। बाकी सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिलने वाला है दोस्तों। लेकिन बी ए एच का रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे, सरफराज अली जो कि टीम को आपको ओपन करते हुए देखेंगे, पहले मैच के अंदर चौदह रन प्लस दो विकेट, फिर पंद्रह रन, फिर यहाँ पे जीरो रन। तीन मैच के अंदर टोटल देखेंगे तो उनतीस रन बना के दो विकेट इन्होंने निकाल चुका है। बाकी उमर इम्तियाज़ जो कि ओपन करने के लिए आए थे, दो रन बनाए, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। आमिर बिन नजीर जो कि पहले मैच के अंदर दस रन, फिर चौदह रन, फिर दो रन, तीन मैच के अंदर टोटल छब्बीस रन बना चुका है। इमरान अनवर तीन मैच के अंदर टोटल एक सौ सत्तर रन बना के दोस्तों यहाँ पे चार विकेट निकाल चुके हैं, जो टीम के सेकंड डाउन पे बॉलिंग तो सेकंड डाउन पे बैटिंग करते ही आएंगे ही। प्लस इनका ना चार ओवर दोस्तों बहुत चांसेस रहता है कि बॉलिंग करेंगे। जिस प्रकार देखते हैं सेकंड मैच के अंदर चार ओवर का बॉलिंग में चार विकेट इन्होंने निकाला था। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए इमरान अली यहाँ पे इमरान अनवर बेस्ट रहेगा।
सोहेल अहमद पहले मैच के अंदर 80 रन, फिर 55 रन, फिर 78 रन। ये टीम के दोस्तों दो से तीन नंबर पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे, इनका भी रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है। हैदर अली भट्ट पहले मैच के अंदर अठारह, फिर अट्ठाईस, फिर नौ रन, तीन मैच के अंदर पचपन रन स्कोर करा है। डेविड मैथ्स की रिकॉर्ड देखोगे तीन मैच के अंदर सत्ताईस रन बना के दो विकेट निकाला हुआ है। बाकी शैतिया का रिकॉर्ड तीन मैच के अंदर दोस्तों दस रन बना के दो विकेट निकाले हैं। वहीं अगर आप शाहिल यहाँ पे शाहिद महमूद का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर फ्लॉप, दूसरे मैच के अंदर एक विकेट निकाला हुआ है। सचिन कुमार स्टार्टिंग के दो मैच के अंदर फ्लॉप रहा था, फिर एक विकेट चटकाए हुए हैं। तीन मैच के अंदर टोटल एक विकेट इनको मिला है। मोहम्मद दानिश चार ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकाला है। मोहम्मद रिजवान भट्ट पहले मैच के अंदर तीन विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर यहाँ पे दो विकेट निकाले हैं। दोस्तों तीन मैच के अंदर टोटल देखते हैं तो पांच विकेट निकाल चुका है। इमरान खान को ड्रॉप करेंगे। देखो स्टार्टिंग और पे गेंदबाजी दोस्तों मोहम्मद रिजवान भट्ट और यहाँ पे यहाँ पे इमरान अनवर, ये दो गेंदबाज आपको स्टार्टिंग और पे गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। और डेथ ओवर में मोहम्मद रिजवान भट्ट और यहाँ पे दोस्तों इमरान अनवर, ये दो प्लेयर आपको डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखने वाले हैं। अब बेंचेस में दोस्तों यहाँ पे सिकंदर बिलाल बिलाल और यहाँ पे दोस्तों उमर इम्तियाज़, शाहिद महमूद और यहाँ पे जैन उल अल्ब यहाँ पे अलबिंद, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो कि आपको आज बेंचेस में नजर आएंगे दोस्तों बीईएच के टीम की तरफ से। बाकी सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर आपके स्क्रीन पे दोस्तों लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिल जाएगा। तो इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर को फॉलो करते हुए प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर आप आसानी से ले सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया हुआ है, तो टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों सबसे पहले विकेट कीपर से। तो यहाँ पे श्रीमंता को अपने टीम के अंदर ट्राई करेंगे, जो लास्ट के दो मैच के अंदर ये ओपन करा है और तीन मैच के अंदर टोटल नब्बे रन बना चुके हैं। तो ये खिलाड़ी आपके लिए बेस्ट रहेगा दोस्तों विकेट कीपर में, ठीक है। तो इनको ट्राई करना है कनाडा के टीम की तरफ से। बैटिंग में दोस्तों मैंने चार बैट्समैन को लिया हुआ है। आर सिंह आपके लिए बेस्ट रहेगा, इनका रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है, तीन मैच के अंदर तिरसठ रन बना के दो विकेट निकाल चुके हैं, तो ये आपके लिए बेस्ट है। एस अहमद को अपने टीम के अंदर ले सकते हैं दोस्तों। एस अहमद आपको पता है बहुत बढ़िया बल्लेबाजी करा है दोस्तों, अभी तक पूरे इस टूर्नामेंट के अंदर तीन मैच के अंदर दो सौ तेरह रन बना चुके हैं। टीम का सेकंड राउंड का बैट्समैन है, लास्ट मैच के अंदर अठहत्तर रन का शानदार पारी इन्होंने खेला हुआ है, तो आपको पता है दोस्तों इनको ट्राई करेंगे ही हम लोग। बाकी यहाँ पे एस अहमद को ट्राई किया हुआ है बीईएच के टीम की तरफ से। एस अहमद का भी रिकॉर्ड बेहतर है दोस्तों, तीन मैच के अंदर दो सौ तेरह रन स्कोर कर चुका है। यहाँ पे ए जॉनसन को ट्राई करने वाले हैं कनाडा के टीम की तरफ से। और देखो प्रगत सिंह, इनका रिकॉर्ड ना दोस्तों बहुत बेहतर है, फिर भी काफ़ी कम लोग इनको ट्राई कर रहे हैं। मैं एक बार फिर से इनके बारे में आपको बताना चाहूँगा, जो कि काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है दोस्तों। टीम के फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर छब्बीस रन स्कोर करा था, दो ओवर का बॉलिंग किया, कोई विकेट नहीं मिला। फिर सत्ताईस रन बनाए थे, दो विकेट निकाले थे। टोटल दो मैचेस खेला है, तिरपन रन बना के दो विकेट निकाल चुके। अब आप कहना कि कितना इंपॉर्टेंट प्लेयर है, फिर भी काफ़ी कम लोग इनको ट्राई कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे पता नहीं है, लेकिन ये चीज़ ध्यान रखना है कि ये बेस्ट ऑप्शन है दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन मिला है और इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना है। यहाँ तक मैं आपको कह रहा हूँ कि आप वाइस कैप्टनसी के लिए भी जा सकते हो, ठीक है, ये आपके लिए बेस्ट है। बाकी मैं इन चारों को सजेस्ट करने वाला हूं अपने टीम के अंदर दोस्तों। बाकी देखो काफ़ी लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे दोस्तों बीएच के टीम की तरफ से दोस्तों यहाँ पे डेविड को ट्राई कर रहे हैं। हालांकि अच्छा प्लेयर है, अगर आप चाहें तो इनको ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। तीन मैच के अंदर सत्ताईस रन बना के दो विकेट निकाले हैं। बैटिंग आपको लास्ट मैच के अंदर चार नंबर पर बैटिंग करने के लिए आए थे। मैं फिलहाल इनको ड्रॉप करूंगा।
बॉलिंग ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने तीन ऑलराउंडर को लिया हुआ है, जिसमें से बी एच के टीम की तरफ से दो खिलाड़ी है और यहाँ पे दोस्तों एच को ट्राई करने वाले। हालांकि ये भी अच्छा ऑप्शन है, लेकिन इन दोस्तों मैं इनको इस वजह से यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ। देखो ये ना कंफर्म आपको चार चार ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। दो मैचेस खेला है और दोनों मैच के अंदर देखोगे पहले मैच के अंदर दो विकेट और लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला। ये आपके लिए बेस्ट चॉइस है। अगर आप इनको लेना चाहते हैं तो फिर दोस्तों आपको यहाँ पे ना एक बैट्समैन को ड्रॉप करना होगा, जो मेरे से फिलहाल तो हो नहीं रहा है क्योंकि प्रगत सिंह मुझे इंपॉर्टेंट लग रहा है। अगर आप इनको ड्रॉप करते हैं तो इनके जगह में आप इनके साथ जा सकते हैं जो सेफ टीम क्रिएट करना चाहते हैं। याद रखना मैं आपको विकल्प दे रहा हूँ। बॉलिंग में तीन बॉलर है, जिसमें से एस बिन आई जेफ्ट और यहाँ पे एक हलीद, ये जो तीन बॉलर है ये आपको इस, अपने स्पेल के चार चार ओवर बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। अब रहा टीम प्रीव्यू की बात, तो मेरा टीम आप देख सकते हैं, जिसमें से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए दोनों खिलाड़ी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो टीम के आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच के अंदर तो सेंचुरी भी लगाया हुआ है, एक सौ नौ रन बनाया हुआ है, तो आप इनको तो ड्रॉप कर ही नहीं पाएंगे। बहुत बेस्ट ऑप्शन है प्रगत सिंह, जैसे कि मैंने आपको कहा था, जो थोड़ा सा हट के टीम क्रिएट करना चाहते हैं खासकर ग्रैंड लीग के लिए दोस्तों, तो इनको अपने टीम के अंदर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी ले सकते हो। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे रविंद्र रविंद्रपाल सिंह भी ये, ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो कि आपको अभी तक तिरसठ रन बना के दो विकेट निकाले, बैटिंग बॉलिंग ये भी दोनों करते आपको दिख जाएंगे। तो ये आपका चॉइस है। फिलहाल मैं इन दोनों को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए सजेस्ट करूंगा, जो बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग सभी पॉइंट्स दे रहे हैं यहाँ पे। तो फिलहाल दोस्तों इस टीम को सेव कर लो, लाइनअप का वेट करना। अगर एक दो प्लेयर मेरे साइड से चेंज होता है तो मैं आपको फाइनल टीम टेलीग्राम ग्रुप में आपको शेयर कर दूंगा, तो एक बार आपको ज्वाइन कर लेना है। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पे लिंक आपको पिन कर दिया, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हो। Thanks for watching, जय हिंद।